हेलो, इस वीडियो में हम Pivot Table के बारे में जानेंगे। तो Pivot Table क्या है इसको यहाँ पे जानेंगे। कभी-कभी एक्सेल में डेटा इतना ज़्यादा हो जाता है कि इसे एक साथ रख कर देखना बहुत कठिन हो जाता है। तो इस सिचुएशन में हम Pivot Table का यूज़ करते हैं। Pivot Table के द्वारा हम अपने सारे डेटा को कम से कम जगह में रख सकते हैं और उसे देख सकते हैं। और अगर इसका प्रिंट लेना चाहें तो ये प्रिंट भी ले सकते हैं। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक्सेल शीट को यहाँ पे ओपन करेंगे। ये एक्सेल शीट यहाँ पे ओपन हो जाएगी। यहाँ पे दिया गया है customer name, item name, price, quantity, sales और डेट। तो अब क्या करेंगे हम यहाँ पे Pivot Table यहाँ पे बनाएंगे। तो ये काम करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे इंसर्ट टैब पे जाएंगे। इंसर्ट टैब पे जाने के बाद टेबल्स ग्रुप में यहाँ पे दिया गया है Pivot Table, यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने से पहले हम क्या करेंगे, ये जितना भी डेटा दिया गया है इसको सिलेक्ट करेंगे। ये सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद फिर इंसर्ट टैब पे जाएंगे और यहाँ पे Pivot Table यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्रिएट Pivot Table ये डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे दिया गया है choose the data that you want to analyse. तो हमने क्या करना है, यहाँ पे डेटा को चूज़ करना है। तो यहाँ पे दो ऑप्शन है। पहला है सिलेक्ट ए टेबल रेंज, यहाँ पे हमने टेबल की रेंज को सिलेक्ट करना है। तो हमने क्या किया हुआ है, पहले से ही ये रेंज को सिलेक्ट कर लिया है। तो ये रेंज यहाँ पे सिलेक्ट होके आ गई है। या दूसरा मेथड है यहाँ पे use an external data source, हम इसको एक्सटर्नल डाटा सोर्स को भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो हम ये यहाँ पे पहले को ही यहाँ पे सिलेक्ट करके रखेंगे। इसके बाद यहाँ पे आएंगे न्यू वर्कशीट। तो हमने क्या है, ये जो Pivot Table है इसकी नई वर्कशीट बनानी है, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। अगर हमने इसी डेटा को एग्जिस्टिंग वर्कशीट यहाँ पे रखना है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये जो शीट दी गई है इसी में आएगा और यहाँ पे हम सेल नेम यहाँ पे लिखेंगे। तो हमने क्या करना है, यहाँ पे नई शीट बनानी है, तो इसके लिए हम यहाँ पे इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब ओके पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे ये देखो नई शीट ओपन हो जाएगी, शीट नंबर वन यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद ये जो एरिया है Pivot Table का, यहाँ पे रिपोर्ट क्रिएट करेंगे हम। राइट हैंड साइड में यहाँ पे पेन में दिया गया है, जैसे Pivot Table फील्ड, जो भी हमने कॉलम बनाए हुए हैं वो कॉलम यहाँ पे आ जाएंगे।
ये देखो यहाँ पे Pivot Table इसको क्लिक करेंगे, ये देखो जितने भी कॉलम बने हुए हैं ये customer name, item name, price, quantity, sales, date, ये सारे जो हैं यहाँ पे शीट नंबर वन यहाँ पे आ जाएंगी। इसके बाद ये नीचे इसके एरिया है, जैसे ये फिल्टर का एरिया है, ये कॉलम का एरिया है, ये वैल्यूज़ का एरिया है, ये रोज़ का एरिया है। अगर ये स्टाइल हम चेंज करना चाहते हैं तो इस स्टाइल को हम चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पे सेटिंग में जाएंगे और सेटिंग में जाने के बाद ये देखो ये जो है ये इस टाइम है, इसको अगर चेंज करना है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये इसमें आ जाएगा। ये देखो ये चेंज हो जाएगा। अगर और स्टाइल चाहिए तो हम यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करेंगे और इसमें फील्ड सिलेक्शन ओनली, तो यहाँ पे ये फील्ड सिलेक्शन ओनली ये आ जाएगा। अगर और चाहिए तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो इसमें आ जाएगा। तो हम जो भी यहाँ पे स्टाइल लेंगे उस स्टाइल में बन के आ जाएगा। हमने ये पहले स्टाइल इसी को रखा, यहाँ पे ये स्टाइल आ गया। ये जो दिया गया है जैसे ये फील्ड यहाँ पे आ गई है, जैसे ये कस्टमर नेम है, जब हम यहाँ पे कस्टमर नेम पे क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक ही यहाँ पे रो एरिया में चली जाएगी। ये देखो यहाँ पे हमने इसको चेक किया, चेक करने के बाद ये ऑटोमेटिक ही यहाँ पे रो एरिया में चली गई। रो एरिया में जाने के बाद यहाँ पे देखो ये जो रिपोर्ट है यहाँ पे बन के आ गई कि यहाँ पे जितने भी नेम है कस्टमर के, ये नेम सभी यहाँ पे आ गए। तो ये जितने भी नेम्स हैं ये नेम रो वाइज है, हम इन नेम्स को कॉलम वाइज भी कर सकते हैं। इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो कस्टमर नेम है इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे कॉलम एरिया में। ये देखो यहाँ पे इसको ड्रॉप कर दिया तो ये देखो कॉलम वाइज यहाँ पे नेम आ जाएंगे। तो इस प्रकार अगर यहाँ पे लाना है दोबारा फिर तो हम यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे, यहाँ पे आ जाएगी, ये रो वाइज आ जाएंगे। यहाँ पे वैल्यूज़ वाले एरिया में रखेंगे तो यहाँ पे कितने हैं ये नेम, ये वैल्यूज़ में आएंगे। ये देखो यहाँ पे इसको ड्रॉप किया, ये वैल्यूज़ में आएंगे। अगर फिल्टर में ले जाएंगे इसको, यहाँ पे फिल्टर पे रखेंगे तो ये देखो फिल्टर यहाँ पे लग जाएगा। तो जो भी हम यहाँ पे करना चाहते हैं वो हम यहाँ पे कर सकते हैं। इसको कैंसिल किया और इसको ड्रैग करके नीचे ले आए, ये रो एरिया यहाँ पे रखा। इसके बाद अगर हम इन नेम्स को डिसेंडिंग ऑर्डर में करना चाहते हैं तो ये कैसे करेंगे, यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे। मोर बटन पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे सॉर्ट ए टू जेड ये दिए गया है, ये करना है असेंडिंग ऑर्डर में करना है या डिसेंडिंग में करना है, तो यहाँ पे ये दिया गया है। जैसे सपोज करो हमने इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में करना है नेम्स को, तो यहाँ पे सॉर्ट जेड टू ए यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये जो नेम्स है ये डिसेंडिंग ऑर्डर में आ जाएंगे। तो इस तरह से हम अगर असेंडिंग में करना है तो असेंडिंग में कर सकते हैं नेम्स को, डिसेंडिंग में करना है तो डिसेंडिंग में कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम सेकंड फील्ड को चेक करेंगे, आइटम्स नेम। आइटम्स नेम जब हम यहाँ पे चेक करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली रो एरिया में चली जाएगी। जो आइटम्स नेम है यहाँ पे रो एरिया में आ गई।
तो रो एरिया में आने के बाद ये देखो यहाँ पे आ जाएगा सुरेश। सुरेश ने क्या लिया हुआ है, जॉयस्टिक, तो यहाँ पे आ गई। सुरेंद्र, इसने क्या लिया हुआ है, हार्ड डिस्क बैग। इसके बाद शशि, इसने क्या लिया हुआ है, डीवीडी। साहिल, इसने क्या लिया हुआ है, माउस। तो ये सभी यहाँ पे बन के आ जाएगी लिस्ट। इसके बाद अगला है प्राइस। तो प्राइस में यहाँ पे जब हम यहाँ पे इसको चेक करेंगे तो ये वैल्यूज़ वाली फील्ड में ऑटोमेटिक आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे हमने इसको चेक किया तो चेक करने के बाद ये जो प्राइस था ये वैल्यू वाली लिस्ट में आ गया। इसके बाद क्वांटिटी चाहिए तो ये क्वांटिटी आ जाएगी। इसके बाद सेल्स चाहिए, ये सेल्स का आ जाएगा। अगर डेट का चाहिए तो ये डेट का आ जाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे जितने भी फील्ड हैं इनको यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं और एक रिकॉर्ड यहाँ पे बना सकते हैं। यहाँ पे सभी कस्टमर का यहाँ पे रिकॉर्ड आ जाएगा। रिकॉर्ड आने के बाद अगर इस रिकॉर्ड को हम फिल्टर करना चाहते हैं तो ये फिल्टर भी कर सकते हैं। इसको करने के लिए यहाँ पे मोर बटन पे जाएंगे। मोर बटन पे जाने के बाद ये लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी। इसमें से किसका रिकॉर्ड चाहिए, जैसे सपोज करो इसको ये सभी यहाँ पे सिलेक्ट है, इसको अनचेक किया। अनचेक करने के बाद किस किस का रिकॉर्ड यहाँ पे चाहिए, जैसे इस यहाँ पे आलोक का चाहिए, अमित का चाहिए और इसके बाद बॉबी का चाहिए। ये तीन का रिकॉर्ड यहाँ पे चाहिए। तो ये तीन हमने यहाँ पे इसको चेक कर लिया। चेक करने के बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे तीन का रिकॉर्ड यहाँ पे फिल्टर होके आ जाएगा। तो इस प्रकार जितने भी यहाँ पे कस्टमर हैं उन कस्टमर का यहाँ पे हमें रिकॉर्ड निकाल सकते हैं। सभी का रिकॉर्ड चाहिए तो फिर हम यहाँ पे जाएंगे फिल्टर पे और फिल्टर पे जाने के बाद यहाँ पे सेलेक्ट ऑल यहाँ पे इसको चेक करेंगे। चेक करने पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो सभी का रिकॉर्ड यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो जितने भी यहाँ पे कस्टमर हैं सभी का रिकॉर्ड यहाँ पे आ जाएगा। अगर हम यहाँ पे डेट के हिसाब से रिपोर्ट को जनरेट करना चाहते हैं तो हम डेट के हिसाब से रिपोर्ट को जनरेट कर सकते हैं। इसको करने के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो डेट यहाँ पे रो एरिया में है इसको उठाएंगे और उठा के या तो हम इसको उठा के यहाँ पे रख देंगे तब भी आ जाएगी, या हम दूसरा मेथड कौन सा यूज़ करेंगे, यहाँ पे डेट के यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे और मोर बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऊपर दिया गया है मूव टू रिपोर्ट फिल्टर, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे डेट आ जाएगी। तो डेट आने के बाद यहाँ पे डेट फिल्टर यहाँ पे आ जाएगा। अब हम डेट के हिसाब से यहाँ पे रिपोर्ट जनरेट कर सकते हैं। हमने यहाँ पे डेट के मोर बटन पे यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो यहाँ पे सभी डेटें दी गई हैं। इलेवन के बाद ये जितनी भी डेटें यहाँ पे दी गई हैं ये सभी डेटें यहाँ पे हैं। अब किस डेट की रिपोर्ट हमने यहाँ पे निकालनी है, तो यहाँ पे हमने ट्वेंटी फाइव वाली ये डेट यहाँ पे कौन कौन से कस्टमर है और क्या इन्होंने आइटम्स खरीदी हुई हैं ये निकालेंगे यहाँ पे। तो इसको यहाँ पे 25 को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो एक तो महिंदर 25 को ये खरीदा हुआ है वायरलेस माउस, एक आलोक जिसने की पावर अडेप्टर ये खरीदा हुआ है। तो ये दो की रिपोर्ट यहाँ पे जनरेट होके आ जाएगी। अगर हमने यहाँ पे मल्टीपल डेट्स यहाँ पे निकालनी है तो ये कैसे करेंगे, यहाँ पे यहाँ पे डेट के फिल्टर पे यहाँ पे जाएंगे। अगर हमने यहाँ पे मल्टीपल डेट्स चाहिए तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको चेक करेंगे। चेक करने के बाद यहाँ पे सेलेक्ट मल्टीपल आइटम्स, अब हम यहाँ पे कौन कौन सी डेट चाहिए, जैसे यहाँ पे थर्टीन ये चाहिए, सिक्सटीन ये चाहिए, इसके बाद कौन सी डेट चाहिए, यहाँ पे ट्वेंटी ये चाहिए। तो ये जो डेटें हमने सेलेक्ट की तो इन तीन डेटों का यहाँ पे रिपोर्ट बन के आ जाएगी। ये देखो ओके पे क्लिक किया तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो तीन डेटों के यहाँ पे रिपोर्ट बन के आ जाएगी। तो इस तरह से हम यहाँ पे डेट के हिसाब से यहाँ पे रिपोर्ट तैयार कर सकते हैं। अगर सभी यहाँ पे डेटें चाहिए तो हम क्या करेंगे, डेट के यहाँ पे फिल्टर पे क्लिक करेंगे। डेट के फिल्टर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आल पे इसको चेक करेंगे। चेक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखो यहाँ पे जितनी भी डेटें थी हमने लिखी हुई सभी डेटें यहाँ पे आ जाएंगी। ये देखो सभी डेटें यहाँ पे बन के आ गई। इसके बाद यहाँ पे हमने किसी को अगर अनचेक करना है तो अनचेक भी कर सकते हैं। जैसे ये सपोज करो यहाँ पे क्वांटिटी, इसको अनचेक किया तो यहाँ से क्वांटिटी यहाँ पे चला गया ये। इसके बाद कभी-कभी क्या होता है, ये जो Pivot Table फील्ड है यहाँ से हट जाती है। ये देखो कैसे हटेगी, ये यहाँ पे क्लिक किया, ये यहाँ से चली गई। तो इसको वापस कैसे लाएंगे, वापस लाने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, Pivot Table यहाँ पे क्लिक करेंगे और ये देखो ये वापस आ जाएगी। यहाँ से भी हम क्लिक करके फील्ड लिस्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे और ये यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद अगर हम ये डेट इसको नीचे ले आना चाहते हैं रो के यहाँ पे एरिया में, तो इसको कैसे लाना है नीचे, इसको करने के लिए ये मोर बटन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे और मोर बटन पे क्लिक करने के बाद मूव, कहाँ पे मूव करना है इसको, मूव टू रो लेवल, यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो यहाँ पे आ जाएगी, रो एरिया में यहाँ पे आ जाएगी। तो यहाँ पे ये जो डेट का फिल्टर यहाँ पे लगाया था ये यहाँ से हट जाएगा। इसके बाद यहाँ पे माउस का यहाँ पे प्राइस लगाया हुआ है थ्री हंड्रेड। अगर हम यहाँ पे फाइव हंड्रेड करना चाहते हैं तो ये कैसे लिखेंगे, यहाँ पे अगर हम लिखना चाहें तो ये लिखा नहीं जाएगा। ये देखो ये लिखा तो ये लिखा नहीं जाएगा। तो ये कैसे यहाँ पे इसको चेंज करेंगे, चेंज करने के लिए ये साहिल ने ये माउस लिया हुआ है थ्री हंड्रेड का, यहाँ पे फाइव हंड्रेड करना है। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे मेन शीट इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ये देखो साहिल इसने माउस लिया हुआ है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे फाइव हंड्रेड, यहाँ पे फाइव हंड्रेड ये लिखा।
लिखने के बाद फिर हम यहाँ पे जाएंगे शीट नंबर वन, यहाँ पे जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद ये अभी चेंज नहीं हुआ, थ्री हंड्रेड यहाँ पे है। ये चेंज करने के लिए हम यहाँ पे एनालाइज टैब पे जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद रिफ़्रेश पे जाएंगे। रिफ़्रेश पे जाने के बाद अगर बहुत जगह हमने चेंजिंग की हुई है तब तो हम यहाँ पे रिफ़्रेश आल पे क्लिक करेंगे। अगर इसी को हमने चेंज करना है तो हम यहाँ पे रिफ़्रेश पे क्लिक करेंगे। ये देखो रिफ़्रेश पे क्लिक किया तो ये देखो यहाँ पे माउस का प्राइस ये चेंज हो गया फाइव हंड्रेड। तो इस तरह से अगर हमने कोई भी यहाँ पे वैल्यू चेंज करनी है तो हम इस तरह से इसको चेंज कर सकते हैं। इसके बाद आगे है, जैसे ये यहाँ पे डेटा दिया गया है, इसको क्लियर करना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लियर पे जाएंगे और क्लियर ऑल पे जाएंगे। ये देखो यहाँ से सारा डेटा यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। फिर हम इसको अंडू करते हैं, कंट्रोल जेड, वापिस आ गया। इसके बाद अगर हम इसको सेलेक्ट करना चाहते हैं सारे डेटा को तो क्या करेंगे, यहाँ पे सेलेक्ट पे जाएंगे और यहाँ पे इंटायर Pivot Table यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये देखो जितना भी यहाँ पे डेटा है ये सारे यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा। ये देखो इसके बाद फिर हम यहाँ पे एनालाइज टैब पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे करेंगे Insert Timeline. तो Timeline को कैसे इंसर्ट किया जाता है, यहाँ पे Insert Timeline पे क्लिक किया, Insert Timeline डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे हमने इसको डेट को यहाँ पे चेक किया, चेक करने के बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो डेट की Timeline यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद क्या करना है हमने, यहाँ पे हमने जो डेट ली हुई है वो मई मंथ की है, मई यहाँ पे क्लिक किया मई पे। इसके बाद यहाँ पे मंथ के यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक किया। इसके बाद डे यहाँ पे हम इसको चेक करेंगे डे। अब डे कौन सा है यहाँ पे, जैसे डे हमने स्टार्ट किया हुआ है यहाँ से इलेवन से, तो इलेवन से लेके ट्वेंटी फाइव तक, तो यहाँ पे हमने किस डेट की रिपोर्ट चाहिए हमें, तो हम सपोज करो पहले लेते हैं यहाँ पे ट्वेंटी फाइव की रिपोर्ट चाहिए, तो यहाँ पे हमने ट्वेंटी फाइव पे क्लिक किया। ये देखो ट्वेंटी फाइव को हमने क्या क्या लिया, ये महेंद्र इसने वायरलेस माउस नाइन हंड्रेड का ये लिया, आलोक इसने पावर अडेप्टर ये लिया थ्री हंड्रेड का। तो ये देखो ट्वेंटी फाइव को जो भी हमने यहाँ पे लिया हुआ है उसकी रिपोर्ट बन के यहाँ पे आ जाएगी। तो इस तरह से हम Timeline में जाके जो भी हम डेट भरेंगे उस डेट का रिकॉर्ड जो है यहाँ पे बन के आ जाएगा। इसके बाद अगर हमने इसको हटाना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे Timeline पे जाएंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे क्लियर फिल्टर। क्लियर फिल्टर पे क्लिक किया, ये सारा रिकॉर्ड यहाँ पे आ जाएगा।
इसके बाद इसको अगर यहाँ पे हमने इसको हटाना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और डिलीट पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ये यहाँ से हट जाएगा। इसके बाद हम यहाँ पे एनालाइज टैब पे जाएंगे। एनालाइज टैब पे जाने के बाद Insert Slicer इसका यूज़ करेंगे तो ये Insert Slicer यहाँ पे आ जाएगा। अब क्या है, यहाँ पे हमने किसका Insert Slicer यहाँ पे बनाना है वहाँ पे हम चेक करेंगे। यहाँ पे सभी फील्ड यहाँ पे दी गई हैं, कस्टमर नेम है, आइटम नेम है, प्राइस है, क्वांटिटी है, सेल्स है, डेट है। जैसे इस फील्ड पे कस्टमर नेम, इस फील्ड पे हम इसको चेक करेंगे। चेक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे कस्टमर नेम Slicer यहाँ पे बन के आ जाएगा। तो कस्टमर नेम Slicer में यहाँ पे सभी नेम नहीं आए हुए हैं। ये देखो इनको देखने के लिए हम ये स्क्रॉल कर रहे हैं ऊपर नीचे, तब जाके यहाँ पे आ रहे हैं। तो हमने सभी को इनको देखना है। यहाँ पे जाएंगे, ऑप्शंस टैब पे जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद कॉलम यहाँ पे वन दिए गया है, यहाँ पे हम टू कर देंगे। ये देखो टू कॉलम, तो टू कॉलम में ये जितने भी नेम थे यहाँ पे बन के आ गए। और भी कॉलम हम यहाँ पे बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पे टू कॉलम में ये सारे यहाँ पे आ गए। तो हमने ये टू कॉलम यहाँ पे बनाए। इनका स्टाइल चेंज करना है तो हम क्या करेंगे, ये सभी स्टाइल है, ये देखो जितने भी हैं ये सभी स्टाइल है। यहाँ पे क्लिक किया तो इस स्टाइल में आ जाएगा, अगले पे क्लिक किया तो इसमें आएगा, अगले पे क्लिक किया इसमें आएगा। तो जो भी स्टाइल हमें चाहिए उस स्टाइल पे हम क्लिक करेंगे, वो स्टाइल यहाँ पे आ जाएगा। सपोज करो हमें ये स्टाइल चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया, ये स्टाइल यहाँ पे अप्लाई हो गया। अप्लाई होने के बाद अब क्या करेंगे, हम यहाँ पे Slicer को यूज़ करेंगे। जैसे हमें क्या चाहिए, कस्टमर नेम, ये जैसे अमन, इसका रिकॉर्ड चाहिए हमें, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे अमन पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे अमन आ गया। लैपटॉप अडाप्टर इसने लिया हुआ है, प्राइस है इसका वन थाउजेंड और सम ऑफ सेल्स है यहाँ पे सेवन थाउजेंड। तो ये यहाँ पे अमन का रिकॉर्ड यहाँ पे आ गया। और का चाहिए तो जिस नेम के ऊपर हम क्लिक करेंगे वही रिकॉर्ड यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो आगे चमन, इसका रिकॉर्ड आ गया है, जीवन ये रिकॉर्ड आ गया है, इसके बाद शशि ये रिकॉर्ड आ गया है। तो जो भी चाहिए हमें यहाँ पे रिकॉर्ड आ जाएगा। ये तो यहाँ पे एक एक का रिकॉर्ड आ रहा है। अगर हमें तीन या चार का रिकॉर्ड यहाँ पे चाहिए तो फिर कैसे करेंगे, जैसे यहाँ पे तीन का रिकॉर्ड चाहिए, यहाँ पे ये देखो क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ये सेलेक्ट हो जाएगा। तो अब हम यहाँ पे जितने भी रिकॉर्ड चाहिए वहाँ पे हम इनको सेलेक्ट करेंगे। जैसे ये एक बलवान का चाहिए, एक जीवन का चाहिए, ये देखो जीवन का आ गया, शशि का चाहिए, ये शशि का आ गया, सुरेश का चाहिए, ये सुरेश का आ गया। तो इस तरह से हम यहाँ पे बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड यहाँ से ले सकते हैं। एक तो ये रिकॉर्ड अगर मिटाना है हमने तो क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे क्लियर फिल्टर। जब हम ये क्लियर फिल्टर करेंगे तो ये सारा यहाँ से क्लियर हो जाएगा। क्लियर करने के बाद अगर हम यहाँ से Slicer को इसको हटाना चाहते हैं तो ये कैसे करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद डिलीट की प्रेस करेंगे। ये देखो डिलीट की प्रेस करने पे ये Slicer यहाँ से चला जाएगा। इसके बाद हम यहाँ पे करेंगे एनालाइज टैब पे जाएंगे।
एनालाइज टैब पे जाने के बाद Field Setting पे जाएंगे। Field Setting में क्या होता है, अगर हम ये जितने भी यहाँ पे रिकॉर्ड है इनका सम करना चाहते हैं, इनकी एवरेज निकालना चाहते हैं, या इनको काउंट करना चाहते हैं, या इनकी मैक्सिमम वैल्यू निकालना चाहते हैं कि मैक्सिमम वैल्यू कौन सी है या मिनिमम वैल्यू कौन सी है। यहाँ पे ये देखो, ये ग्रैंड टोटल यहाँ पे आया हुआ है, ये तो ये टोटल सम होके आया हुआ है। अगर हम इसको एवरेज में निकालना चाहते हैं या इसकी मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पे देखना चाहते हैं कि मैक्सिमम कौन सा है, मिनिमम कौन सा है, एवरेज क्या है, तो ये काम हम यहाँ पे जाके कर सकते हैं बिना फार्मूला के। तो ये देखो Field Setting यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे वैल्यू Field Setting ये डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे दिया गया सम, तो यहाँ पे सम हम बिना फार्मूला के कर सकते हैं। यहाँ पे सम पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये सम होके आ जाएगा। तो जितने भी यहाँ पे ऊपर डेटा दिया गया है इसका सम होके यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद अगले फंक्शन को करेंगे, Field Setting पे जाएंगे। Field Setting पे जाने के बाद यहाँ पे सेकंड है, यहाँ पे काउंट, काउंट करने हैं कि कितने हैं ये, यहाँ पे काउंट पे क्लिक किया। इसके बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे काउंट करके यहाँ पे दे देगा ये। इसके बाद फिर हम यहाँ पे Field Setting में जाएंगे, एवरेज पे क्लिक करेंगे। एवरेज पे क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो जितनी भी एवरेज है यहाँ पे वो निकाल के यहाँ पे दे देगा। इसके बाद फिर हम यहाँ पे Field Setting में जाएंगे। इसके बाद है मैक्सिमम, कि मैक्सिमम वैल्यू कौन सी है इनमें से, तो ये मैक्स पे यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो 25,000 यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू है। इसके बाद आगे हम मिनिमम वैल्यू देखना चाहते हैं तो फिर हम यहाँ पे Field Setting में जाएंगे, मिन यहाँ पे मिनिमम वैल्यू यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो 300 यहाँ पे मिनिमम वैल्यू है। तो इस तरह से अगर हमने यहाँ पे सम निकालना है या एवरेज निकालनी है या मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है या मिनिमम वैल्यू निकालनी है तो ये हम सभी यहाँ पे काम कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने Pivot Table के बारे में डिटेल में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।